नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं quantum body analyzer. ये मैग्नेटिक body analyzer है। अगर आप देख रहे हैं हमारे पास तीन मॉडल, हमारे पास A R G health care के पास तीन मॉडल अवेलेबल हैं और ये तीनों मॉडल के अंदर टेन जी, ट्वेल्व जी के हिसाब से हम लोगों ने आपके सामने दिखा रहे हैं तीनों के तीनों मॉडल। आगे मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से इनको यूज़ किया जाता है, कैसे हमारे पास इनमें 54 रिपोर्ट्स निकलती हैं, चाहे वो टेंथ जनरेशन हो चाहे वो ट्वेल्थ जनरेशन हो। तो मैं आपको ये चीज़ क्लियर करूंगा कि टेंथ जनरेशन और ट्वेल्थ जनरेशन में क्या डिफरेंस है, क्या-क्या accessories उसके अंदर आती है, कैसे हम उसको यूज़ कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसे हम इसकी रिपोर्ट्स को एज अ रेफरेंस, क्योंकि ये एज अ रेफरेंस ही यूज़ की जाती है, इनकी जितनी भी रिपोर्ट्स निकलती हैं, तो एज अ रेफरेंस आप इसकी रिपोर्ट्स के नतीजों के बिहाफ पे आप लोग कोई डाइट या अगर आप कोई सप्लीमेंट या अगर आप कोई भी कोई फूड न्यूट्रिशन ले रहे हैं तो अपने हिसाब से उसको आप प्लान कर सकते हैं और बिफोर आफ्टर भी आप इसमें चेक कर सकते हैं। तो किस तरीके से ये सारी चीज़ें काम करती हैं, लैपटॉप के साथ इसको अटैच करके ही हम इसको यूज़ कर सकते हैं और हम इसके रिपोर्ट्स को मेल पीडीएफ फॉर्म में या किसी भी तरीके से अगर हार्ड कॉपी भी निकालना चाहे तो सारी रिपोर्ट्स की हार्ड कॉपीज निकल आती है। और इसमें 54 रिपोर्ट्स रहती हैं, कॉम्पोजिट रिपोर्ट भी आती है इसके अंदर और जिसके अंदर एक्सपर्ट एडवाइस भी होती है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आगे आपको बताता हूँ किस तरीके से ये टेंथ जनरेशन के जो तीन मॉडल हैं, जो आप पहला मॉडल देख रहे हैं, जो सबसे पहला मॉडल देख रहे हैं, ये वाला जो मॉडल है ये, ये टू इन वन है। इसमें आप बाय पाम भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए टेंथ जनरेशन लिखा हुआ है, सॉफ्टवेयर है ये इसका, ये की है, ये सॉफ्टवेयर है, ये पाम भी यूज़ कर सकते हैं और बाय आप रॉड भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से टेंथ जनरेशन है ये। और अगर हम इसके बाद दूसरे वाले की बात करें तो जो ये वाला जो मशीन है, ये वाली जो मशीन है, ये, ये भी टेंथ जनरेशन है। आप देख रहे हैं टेंथ जनरेशन लिखा हुआ है, ये की है इसकी और ये सॉफ्टवेयर है। इसके साथ में कुछ थेरेपी के ये आपके साथ दो इसके पैड्स मिलते हैं हैंड पकड़ने के लिए। ये ट्रीटमेंट के लिए भी आप इस मशीन को यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोग जो लोग एक्यूप्रेशर की इन्फॉर्मेशन रखते हैं, जानकारी रखते हैं या फिजियोथेरेपी की, तो इसमें टेंस जैसा इफेक्ट आता है, ये आप स्लीपर्स भी पहन सकते हैं। इस तरीके से ये मशीन के साथ में ही आती है और 54 रिपोर्ट्स होती हैं इसके अंदर। फिर ये जो बिल्कुल एक लेटेस्ट आई है, जो लेटेस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, सबसे लेटेस्ट ये वाली आई है। इसमें ये थ्री इन वन है। इसके ये इसके ट्वेल्थ जनरेशन हम लोगों ने बोला हुआ है, ट्वेल्थ जनरेशन है ये, 54 रिपोर्ट्स निकालती है ये भी। इसके अंदर थेरेपी का भी फीचर है, प्लस इसके अंदर आप इसमें ये थेरेपी भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं और रॉड भी आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप पाम के लिए, पाम भी अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो पाम पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक इस तरीके से यहाँ पे इसका सॉकेट बना हुआ है, इस तरीके से आप यहाँ पे रॉड के लिए यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप हैंड सेंसिंग के लिए भी करना चाहें, अगर आप हाथ से भी करना चाहें तो वहाँ से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आगे जानते हैं किस तरीके से हम one by one videos install देखते हैं किस तरीके से सॉफ्टवेयर को हम लोग यूज़ कर सकते हैं और क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे quantum analyser 10G therapy model कैसे यूज़ किया जाता है। इस मशीन के अंदर रिपोर्ट्स के साथ साथ आप थेरेपी भी आप इंजॉय कर सकते हैं, थेरेपी का भी ट्रीटमेंट भी आप ले सकते हैं। किस तरीके से देखिए आप इसके साथ ये ten minutes, twenty minutes, thirty minutes इस तरीके से आप टाइमिंग सेट कर सकते हैं। Different one two three four modes हैं और यहाँ से आप पूरे इंटेंसिटी को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से। यहाँ पर स्लीपर्स के लिए ये वायर साथ में आती हैं, दो वायर हैं, एक पेयर है पूरा। स्लीपर्स के लिए एक वायर है और एक ये पैड्स के लिए वायर आती है, सिमिलरली वायर वायर रहती है। और ये साथ में दो पैड्स आते हैं इसके, एक वायर के साथ दो पैड्स कनेक्ट हो जाते हैं। साथ में दो थेरेपी बॉल्स आती हैं, इसको भी आप हाथ में पकड़ के आप यूज़ कर सकते हैं। साथ में इसके साथ दो स्लीपर्स आती हैं, बैठ करके आप इसमें देख रहे हैं मैग्नेटिक्स भी, मैग्नेट्स भी लगी हुई हैं, तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट देती है ये। और आपको डायग्नोस्टिक के साथ साथ आपके, मतलब मैं डायग्नोस्टिक नहीं बोलूँगा कि पर्सनल रेफरेंस के साथ साथ आप अपना ट्रीटमेंट भी आप इससे ले सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं सबसे पहले बता दूँ किस तरीके से हम इसको यूज़ करते हैं। इसके अंदर देखिए एक ये सॉफ्टवेयर आता है, सबसे पहले सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है। तो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने से पहले हम मशीन को पहले कनेक्ट करेंगे। मशीन को कनेक्ट करने के लिए कॉर्ड वायर मशीन के अंदर ही आती है। ये कनेक्टिंग के लिए इसका हमने एक सॉकेट है और ये यूएसबी की तरह नॉर्मल यूएसबी पोर्ट में आप इसको लगा देंगे और इजीली ये मशीन कनेक्ट हो जाएगी। और यहाँ से देखिए इसको इलेक्ट्रिसिटी मिल गई। इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन इसको लैपटॉप से ही मिलती है। और इसके बाद ये सॉफ्टवेयर आपको इसमें लगाना है। ये टेन जी का सॉफ्टवेयर है और सॉफ्टवेयर आपको ऑनलाइन भी अगर आपको चाहिए तो सॉफ्टवेयर की कॉपी आपको मिल जाती है। तो ये सॉफ्टवेयर मैंने अब यूएसबी पोर्ट में डाल दिया है और देखिए आइकन बना हुआ आ गया है। इसके साथ में एक यूज़र मैनुअल भी आती है। अगर आप यूज़र मैनुअल आपको इसका इसके अंदर नहीं है तो सॉफ्ट कॉपी आपको मिल सकती है। ये सारी की सारी यूज़र मैनुअल की सॉफ्ट कॉपी इसके अंदर है, अवेलेबल है। और अगर आप सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये इस आइकन पे जाके जब आप क्लिक कर देंगे तो सॉफ्टवेयर को आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। Window nine, window ten, window eleven, window Vista पे इन सब में ये सॉफ्टवेयर ईजिली इंस्टॉल हो जाएगा और बहुत ही जल्दी, बहुत कम टाइम लेगा। और बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर रहे हैं तो उस टाइम पे आपको कोई भी एंटीवायरस इसके अंदर एक्टिवेट नहीं रखना है। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद चाहे आप उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। तो कभी कभार कुछ फाइल मिसिंग हो जाती है अगर एंटीवायरस का सॉफ्टवेयर होता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और installation देखिए कुछ ही सेकंड्स के अंदर installation कंप्लीट हो गई। installation कंप्लीट होते ही इसके अंदर देखिए आइकन बना हुआ आ गया स्क्रीन पे, ये क्वांटम का है, देखिए ये आइकन बना हुआ आ गया। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जैसे ही सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा अगर आप इसको ओपन करेंगे तो ये ओपन नहीं होगा, क्योंकि जब तक आप सॉफ्टवेयर को खोलने के लिए इसमें की लगती है, जो कि ये की होती है, तो एट अ टाइम आप एक ही चीज़ यूज़ कर सकते हैं। जब आप सॉफ्टवेयर इनको इंस्टॉल करेंगे तो आपको ये की निकाल देनी है और ये की, ये सॉफ्टवेयर यूएसबी निकाल देना और ये की जो है ये संभाल के रखनी है और ये आपको इसके अंदर इंसर्ट करनी है। सेम उसी पोर्ट पे या दूसरे पोर्ट पे भी कर सकते हैं ताकि ये सॉफ्टवेयर को सपोर्ट कर सके। ये इसका लॉक है इस सॉफ्टवेयर का। तो जैसे कि आपने कि देखा कि मैंने इसको इस की को इंस्टॉल किया और अब देखिए कैसे ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। और पूरा ये देखिए क्वांटम का सॉफ्टवेयर हमारा ओपन हो गया है। टेन जी सॉफ्टवेयर अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं आगे, आगे बताता हूँ किस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले जब आपको इसमें टेस्ट करना है तो दो चीज़ों का ध्यान रखना है। ये जो रॉड है जिसको आप पकड़ के टेस्टिंग करते हैं, इसका सॉकेट है यहाँ पे, इस सॉकेट पे आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। फाइव पिन है होते हैं इसके अंदर। ये सॉकेट आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए किस तरीके से हम इस सॉकेट को कनेक्ट कर रहे हैं और सॉकेट को कनेक्ट करके हम इसके अंदर अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे तो मैंने ये डोजियर एक बना हुआ है, एक डोजियर बना हुआ है। इसको जब मैंने क्लिक करा तो इसके अंदर मैंने अपने एज, वेट, हाइट सब कुछ मैंने इसके अंदर ऐड करना है। और ये देखिए मैंने ऐड करा, इसके अंदर आपको अपना नाम ऐड करना है और सारी चीज़ें आपको ऐड करनी है। अपना नाम ऐड करना है, अपना जेंडर ऐड करना है, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ ऐड करनी है, हाइट ऐड करनी है, वेट ऐड करना है। और इस तरीके से अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो देखिए मैंने किस तरीके से इसमें अपना नाम डाला, ये अब मैंने अपना जेंडर डाल करके इसमें डेट ऑफ बर्थ मैंने इसमें डाली, उसके बाद अपनी हाइट डाली। हाइट जो है हम सेंटीमीटर्स में डालेंगे और फिर मैंने इसमें वेट डाला और इसके बाद ये मैंने इसको सेव कर दिया। और इसके बाद फिर हम लोग इसके बाद टेस्टिंग में जाएंगे। देखिए मेरा नाम लिखा हुआ आ गया। इसको बाद में हम कंपैरेटिव रिपोर्ट में भी, अगर आप दो बारी, मतलब अगर आप आज रिपोर्ट टेस्ट कर रहे हैं और कुछ दिनों के बाद भी आप दोबारा टेस्ट करना चाहते हैं तो कंपैरिजन भी आप इसको कर सकते हैं यहाँ पे जा करके। लेकिन हम पहले टेस्टिंग पे आएंगे और टेस्टिंग पे आने के लिए हमारे को बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी मेटल ना पहना हो, जिस भी हाथ पे अगर हम उस हैंडल को पकड़ेंगे तो जैसे मैंने वॉच पहनी हुई थी, मैंने वॉच को हटा दिया है। और नॉर्मल, बिल्कुल नॉर्मल आपकी हार्ट रेट सब कुछ नॉर्मल होना चाहिए। कहीं से आप रनिंग करके या भाग करके एकदम से आकर के आप टेस्ट ना करें, नॉर्मल आप बैठेंगे, इस तरीके से आप टेस्ट कर सकते हैं। स्टार्ट पे जा करके जैसे सॉफ्टवेयर खुला, आपने डोजियर में अपनी इन्फॉर्मेशन डाली और स्टार्ट पे जा करके आप इसको स्टार्ट करेंगे और एक मिनट तक के अंदर, देखिए टाइमिंग स्टार्ट हो गई है, एक मिनट के अंदर वीडियो आपकी जो है, एक मिनट के अंदर ये जो सॉफ्टवेयर है ये पूरा आपकी बॉडी की रेफरेंस रिपोर्ट जनरेट कर देगा। लेकिन आपको बहुत काम रहना है, बहुत चुप रहना है। मैं अभी आपको एजुकेट कर रहा हूँ, इसलिए मैं अभी आपको, मेरे को बताना मतलब आपके लिए ज़रूरी है कि ये सारी चीज़ों का आपको प्रिकॉशंस रखना है। और ये जो मशीन्स हैं ये एक रेफरेंस रिपोर्ट देती है, एक रेफरेंस रिपोर्ट आपको जनरेट करके देती है, जिसके बिहाफ पे आप अपने बॉडी को डायग्नोज कर सकते हैं या आप पर्टिकुलर लैब में जा करके उस चीज़ को आप चेक करा सकते हैं कि इस रिपोर्ट्स में क्या डिफरेंस आ रहा है। आपकी बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट के नॉर्मल रेंज आपको पता चलेगा। थर्टी सेकेंड्स हो चुके हैं, इसके बाद तीस सेकेंड्स और हैं और इसके बाद आपको बताएंगे किस तरीके से आप इसके साथ इन थेरेपी के जो ये साथ में जो आपके जो चीज़ें मिली हुई हैं किस तरीके से आप इनको यूज़ कर सकते हैं। आप किसी भी हाथ में इस, इस रॉड को पकड़ सकते हैं, चाहे वो लेफ्ट हैंड हो या राइट हैंड हो, बट ध्यान रखना है कि उस टाइम पे आपको मेटल ना आपने पहना उस हाथ के अंदर, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और सिक्सटी सेकेंड्स के बाद जब आप देखेंगे कि किस तरीके से रिपोर्ट जनरेट जनरेट होती है, आपको पता चलेगा। और ये सारे इसके अंदर जो आइकन्स हैं, आप ऊपर जाकर के यहाँ से आप स्टडी भी कर सकते हैं, सेटिंग्स वगैरह सारी चीज़ें आप इसकी रिपोर्ट्स को पीडीएफ भी कर सकते हैं, सॉफ्ट कॉपी भी मेल भी कर सकते हैं और हार्ड कॉपी भी आप निकाल सकते हैं। जैसे देखिए ऑलमोस्ट सिक्सटी सेकंड्स होने वाले हैं और ये सिक्सटी सेकंड देखिए जैसे कंप्लीट हुए तो रिपोर्ट जनरेट हो गई, टेस्टिंग कंप्लीट लिखा हुआ आ गया। हमने रिपोर्ट्स को सेव करा, ओके करने के बाद सेव करा, देखिए रिपोर्ट जनरेट हो रही है और इसके बाद जैसे रिपोर्ट जनरेट होगी आपकी पूरी बॉडी का रेफरेंस देगी किस तरीके से। देखिए डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स की रिपोर्ट्स इसके अंदर आ रही है। गॉल ब्लैडर है, पेनक्रियाटिक है, किडनी फंक्शंस हैं, बोन्स, ब्रेन नर्व्स हैं, बोन डिसीज हैं, सारी चीज़ें, vitamin, amino acid, enzymes, fatty acids, thyroids, immune system, सारी की सारी चीज़ें आ रही हैं। ऑलमोस्ट इसके अंदर 54 रिपोर्ट्स आती हैं और ये देखिए 41 रिपोर्ट्स आपको दिखा रही है। ये जर्नल होती है सबकी, बाकी तीन रिपोर्ट्स मेल की और तीन फीमेल की, टोटल हो गई 47 और 6 रिपोर्ट्स बच्चों की आती है तो टोटल हो गई 53 और एक होती है कॉम्पोजिट रिपोर्ट। ये कॉम्पोजिट रिपोर्ट अगर आप देखेंगे तो ये आपको एक एक्सपर्ट एडवाइस देती है, साथ में आपके नॉर्मल रेंज और एक्चुअल मेजरमेंट जो आपके आए हैं सारे आपके पूरे सारे रिपोर्ट्स के आपको एक्सपर्ट एडवाइस देगी कि कौन सा आपको फ्रूट या वेजिटेबल्स या आपको ज़्यादा वॉक करनी चाहिए, आपको क्या चीज़ें अडॉप्ट करनी चाहिए इस ये नॉर्मल रेंज को मेंटेन करने के लिए कि अगर आपके रिजल्ट्स थोड़े से गड़बड़ आते हैं तो। तो इस तरीके से ये सारी जो रिपोर्ट्स हैं अगर हम इसको दिखाएंगे, मैं आपको विटामिन्स की रिपोर्ट्स दिखाता हूँ, तो विटामिन्स में अगर आप देखेंगे तो ये सारे ग्राफिक्स बने हुए आ रहे हैं, टेस्टिंग रिजल्ट्स बने हुए आ रहे हैं कि thirty four, zero point thirty four से ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो तक होना चाहिए। इसमें लिखा हुआ आ रहा है ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो है। Vitamin B one two point one two four से four point one four one nine तक होना चाहिए, इसमें वन पॉइंट सेवन सिक्स है। तो इस तरीके के सारे रिपोर्ट्स के पैरामीटर्स आपके पास आएंगे जिसके बिहाफ से आप अपनी डाइट को या अपने कोई भी न्यूट्रिशन को आप अपने हिसाब से अडॉप्ट या मेंटेन कर सकते हैं। और एक चीज़ इसमें ध्यान से देखनी है कि देखिए इसमें लिखा हुआ है कि the report, the test results of reference only and not as a diagnostic conclusion. तो ये जो है ये पर्सनल रेफरेंस के लिए ही है, test report for the reference only, not for the diagnostic conclusion. तो ये एक स्पेशली आप इस चीज़ को देखेंगे और इसको आप आ, किसी भी तरीके से पीडीएफ फॉर्म में भी कैसे भी आप इसको अपने आप इसको सॉफ्ट कॉपी भी आप इसको मेल भी कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि हमने सारी चीज़ें इसमें आपको बताई किस तरीके से हम इसको यूज़ कर रहे हैं। आइए जानते हैं किस तरीके से, ये तो अभी टेस्टिंग पार्ट आप लोगों ने जाना है किस तरीके से हम इसका जो पूरा टेस्टिंग का जो आ, सारी चीज़ें हैं किस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसके साथ में कॉर्ड वायर आती है, स्लीपर्स को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपने डाला और इसके बाद ये होल्स बने हुए हैं, यहाँ पे आपने इस होल्स को लगाया और इजीली आप इसको कहीं पे भी आप पहन करके पूरा एक पूरा अच्छा स्टिमुलेशन सेशन आप इसमें ट्रीटमेंट भी आपको ले सकते हैं। अगर आप इस स्लीपर्स को पहनेंगे तो इसमें मैग्नेटिक्स भी लगे, मैग्नेट्स भी लगे हुए हैं, इससे आपको काफ़ी अच्छा इफेक्ट मिलेगा, सेंसेशन आएगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स होती है ये। ठीक इसी तरीके से ये अगर आप इस, इसके साथ साथ अगर आप मान के चलिए किसी को पेन का भी इशू रहता है तो आप दूसरे वाले वायर भी आप लगा सकते हैं, दूसरे वाली वायर भी आप इसमें कनेक्ट करके आप ये पैचेस इसमें यूज़ कर सकते हैं। एट अ टाइम दो पैचेस आप यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर, या अगर आप स्लीपर्स यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप चारों पैचेस यूज़ कर सकते हैं। ठीक इसी तरीके से ये होल्स बने हुए हैं, इस होल्स में आप इसको कनेक्ट करेंगे और यूज़ करेंगे। और ये आप आपके जहाँ पर पेन रहती है, नेक पे या शोल्डर में या कहीं पे भी अगर आप इसको किसी को कोई सर्वाइकल या कोई भी पेन का इशू है तो वो इसको यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से आप ये देखिए पैचेस आप लगा लेंगे और यूज़ कर सकते हैं आप इसको लगा करके। कहीं पे भी आप इसको पेस्ट कर सकते हैं, अपने हैंड पे पेस्ट कर सकते हैं, नेक पे पेस्ट कर सकते हैं, नीज पे पेस्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट स्किन के कॉन्टैक्ट में ये लगे रहते हैं। तो इसी तरीके से अगर आप ये पैचेस हो गए, स्लीपर्स हो गए, इसी तरीके से जो ये आपकी जो थेरेपी बॉल्स आती है इसको भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये होल्स, होल्स बने हुए हैं इसके अंदर, ये इसको आप इस तरीके से इंसर्ट करके और यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद ये देखिए किस तरीके से दोनों हमने यूज़ करें कनेक्ट लगा करके, इसको आप पकड़ के पूरा अच्छे तरीके से आप इंटेंसिटी को यूज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप इंटेंसिटी को एडजस्ट कर सकते हैं जब आप थेरेपी मोड पे यूज़ कर रहे हैं अपने क्लाइंट्स के लिए, पेशेंट्स के लिए। अगर आप खुद भी यूज़ कर रहे हैं तो आप खुद भी इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहती है ये body analyser therapy model 10G आपके लिए। आज मैंने पूरा आपको एजुकेट किया किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर और जो इसकी अदर accessories है। Thank you.